शब्दों की रचना के क्रम में आज एक बार पुनः हम गणितीय शब्दों की, गणित में प्रयुक्त शब्दों की भाषाई व्याख्या, व्याकरणिक व्याख्या, शब्दकोशीय व्याख्या को आगे बढ़ाते हुए देखते हैं। एक शब्द है पंचभुज। पंचभुज पंचभुज। हिंदी में यह द्विगु समास है, चूँकि पंच संख्या है, पांच भुजा। त्रिभुज को तो ट्राइंगल कहते हैं, ट्राइंगल, लेकिन यहाँ आके हम पेंटागन इसका नाम है अंग्रेजी में, इसको भी देखेंगे। ट्राई तीन, एंगल माने कोण, वहाँ एंग एंगल हुआ है, इसकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं। क्वाड्रिलेटर क्या है, क्वाड्री माने फोर। पंचभुज के साथ लेकिन पेंटागन लगा। पेंटा क्या है, गोन क्या है? गोन वही है जो हमारे यहाँ कोण है, जिसको कोण कहते हैं। पेंटा मतलब फाइव, ये जो पेंटा है या फ्रेंच में भी, ग्रीक में भी, लैटिन में भी पेंटा प्रयुक्त होता है और अंग्रेजी में उसका अर्थ है फाइव, पाँच। गौन भी जो है फ्रेंच, ग्रीक, लैटिन का वर्ड है। एंगल इंग्लिश में बोलते हैं कोण, गोन गोनिया है, गोनिया मतलब कोण के लिए प्रयुक्त है वो। तो पेंटागन से अर्थ ये पता चलता है कि पांच कोण, जैसे ट्रायंगल, ट्राई माने तीन, एंगल माने कोण, पेंटा माने पांच, लेकिन यहाँ एंगल नहीं दिया गया, पेंटा एंगल नहीं, दोनों एक ही भाषा के शब्द हैं। पेंटा भी ग्रीक है, गोन भी ग्रीक है, फ्रेंच में है पेंटा, एंगल में भी पेंटा। तो एक ही भाषा के दोनों शब्द दिए गए हैं। उधर ट्राई है, एंगल है, लेकिन इधर पेंटा है तो गोन है। हेक्सा भी है फ्रेंच, ग्रीक, लैटिन में षडभुज के लिए।
षड्भुज के लिए हेक्सागोन है, हेक्सा माने सिक्स, गोन माने कोण। तो पांच भुजा वाले ज्यामिति में कहें हम कि plane figure with five angles and five sides, पांच कोण हो जिसमें पांच भुजाएं हो तो पंचभुज है, जिसमें छह भुजाएं छह कोण हो वो हेक्सागोन है। इसी तरह से अष्टभुज है, ऑक्टागोन, ऑक्टा माने आठ, गोन माने कोण, अष्टकोणीय। अब हिंदी संस्कृत में तो अष्टभुज है भुज, लेकिन ग्रीक फ्रेंच लैटिन में कोण है, वो अष्टकोणीय है। अष्टभुज का नाम ऑक्टागोन, गोन माने भुजा नहीं होती है, गोन माने कोण। पेंटागोन वो पंचकोणीय है, षडकोणीय है, षटकोणीय, क के साथ ट लेकिन भ के साथ ड, इसकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं कि कहाँ ट हो जाता है कहाँ ड हो जाता है। षडभुज, षटकोणीय, हेक्सागोन, उसका लिटरल मीनिंग हम देखें शब्दशः, हेक्सागोन का शाब्दिक अर्थ हुआ षटकोणीय, लेकिन हिंदी में उसके लिए प्रयुक्त है षडभुज, अष्टभुज। बहुभुज, पॉलीगोनल है वो बहुभुज, पॉली माने पॉलीगोनल, पॉली माने मेनी, पॉलीगोनल माने बहुभुज। ये सब बहुभुज ही है, चतुर्भुज, पंचभुज, षडभुज, अष्टभुज। अब भुजाओं के नाम पर वो नाम दिया गया है कि पांच भुजा है तो पंचभुज, वो भी बहुभुज ही है, पॉलीगोनल। तो ये नाम बताए हम कि इसमें पंचभुज का क्या अर्थ है, उसमें पेंटागोन का क्या अर्थ है, हेक्सागोन का क्या अर्थ है। तो ये penta, hexa, septa, octa, deca, deca, decametre क्यों कहते हैं उसको? डेका, डेका माना दस, मिली सेंटी डेसीमीटर डेका, डेकामीटर जो कहते हैं डेका माने दस मीटर, इसका, इसको लिख दें हम भाषा में तो दस मीटर है decametre. Milli centi deci metre deca, दस मीटर का एक डेकामीटर। और डेसी क्या है? दसवां भाग है। डेसीमीटर यदि कह दें हम, डेसी माने दसवां भाग। आगे देखेंगे हम Decimal में, Decimal ये क्या है? ये one by ten, one tenth है वो deci. Milli centi deci metre, वो दस डेसीमीटर में एक मीटर होता है। लेकिन डेसीमीटर का क्या अर्थ हुआ? One by ten metre. Deci का अर्थ हुआ वन बाई टेन, मीटर यहाँ लिख दे हम तो वन बाई टेन मीटर है। डेसीमीटर का अर्थ ये हुआ, इसका मतलब कि एक मीटर में दस डेसीमीटर, मिली सेंटी डेसीमीटर। मिली क्या है? हजार है वो, हजारवां। मिली से ही मिलियन बना। मिलीमीटर, मिलीमीटर का मतलब मिलीमीटर हम लिख दें तो मिली का मतलब हुआ वन बाई थाउजेंड, किलो माने एक हजार। किलोमीटर का अर्थ हुआ कि एक हजार मीटर। तो नाम पर ही ये पता चलता है कि इसका क्या अर्थ है, याद नहीं करना पड़ता है। मीटर में कितना सेंटीमीटर, मिलीमीटर में मीटर, नाम से पता चलता है। डेसीमीटर है तो क्या, अब डेसी का अर्थ मालूम होना चाहिए। तो मिली का मतलब वन बाई थाउजेंड, सेंटी का मतलब वन बाई सौ, सेंटी मैंने सौ, डेसी का मतलब one by ten Decimal, day का मतलब दस। तो बात कर रहे थे हम ओ Milli centi decimetre. Octagon, pentagon, hexagon पर बात कर रहे थे। शब्दों की व्याख्या सुगम बना देती है शब्द को और वो भूलते नहीं हैं। ऐसा हम लोग पढ़ते थे, एक पर कितना सोना, एक पर कितना सोना सोना करते थे। मिलीमीटर को सेंटीमीटर में बदलने में, मिलीमीटर को मीटर में बदलने में, मीटर को किलोमीटर में बदलने में। अब सीधा बताइए कि किलोमीटर का क्या अर्थ हुआ? कहीं भी किलो लगा मतलब एक हज़ार। किलो मतलब यहाँ लिख दीजिए एक हज़ार सीधे सीधे। मीटर जोड़िए, एक हज़ार मीटर का एक किलोमीटर हुआ। एक हज़ार मीटर का एक किलोमीटर। अर्थ जानेगा शब्द का तो निकाल लेगा कितना में कितना। किलोग्राम है, यहाँ ग्राम लगा दिए तो यहाँ ग्राम लगा दीजिए। किलोग्राम है तो ये भी एक हज़ार ग्राम हो गया। किलो मतलब एक हज़ार। ग्राम में भी वैसे ही चलेगा, milligram, centigram, decigram. Milli centi deci का अर्थ बताइए, डेका हेक्टो किलो का अर्थ बता दीजिए, जान जाएँगे बच्चे। मिरिया, क्विंटल, मीट्रिक टन, सबका अर्थ है अलग अलग, और उस पर पैमाना तुरंत एक सेकंड में निकलेगा। अब देखते हैं आगे एक शब्द आता है विकर्ण। अंग्रेजी में यह है, यह है diagonal. Diagonal, यहाँ डाई का मतलब दो भी लगा लीजिए, डाई का मतलब एक क्रॉस भी है। डाई, डाई माने जैसे डाया है, इसका मतलब एक क्रॉस, उस पार, इस पार से उस पार एक क्रॉस। ये कर्ण जो है इसमें लग गया है उपसर्ग वी. शब्दों का अर्थ एसोसिएट कर रहे हैं। अब खोजिएगा तो कर्ण का मतलब वो नहीं मिलेगा जो हम कह रहे हैं कि सीधे सीधे कर्ण माने क्या होता है, तो कर्ण माने डिक्शनरी में देखिएगा तो मिल जाएगा कान, कर्ण किसी का नाम है, लेकिन कैसे एसोसिएट कर रहे हैं Sanskrit, Hindi, English, French, Latin, Greek, कैसे अर्थ निकलता है शब्दों का। ये गोनल माने कोणीय, डायो माने एक क्रॉस। जैसे मान लीजिए कि हमने एक ये समांतर चतुर्भुज खींचा, डायो माने एक क्रॉस, इस पार से उस पार तक एक क्रॉस। गोनल माने कोणीय है वो। अब यहाँ से यहाँ तक खींचिए तो ये diagonal है। डाई माने एक क्रॉस, गोनल माने कोणीय। अब इस यदि ये दोनों कोणों को हम मिलाते हैं तो कैसे मिला सकते हैं इस पार से उस पार? निश्चित रूप से आप बाध्य हैं कि इसी कोण को इस कोण से मिला सकते हैं। एक क्रॉस, क्रॉस किए हम। क्रॉस करना क्या है? यही ना क्रॉस है, इधर से यहाँ कर दिए, इधर से यहाँ कर दिए, क्रॉस है। डाया ये क्रॉस, गोनल माने कोणीय, क्रॉस कोणीय, इस पार से आमने सामने के कोणीय। ये straight line connecting any two vertices. अब परिभाषा में बांध दिए इसको, स्ट्रेट लाइन कनेक्टिंग जोड़ने वाली two vertices of a polygon बहुभुज में, दैट आर नॉट एडजेसेंट, जो आसन्न नहीं है, संलग्न नहीं है, दैट आर नॉट एडजेसेंट, ये दोनों एडजेसेंट है, ये है एडजेसेंट इसका, तो दो कोणों को जोड़ रहे हैं, दैट आर नॉट एडजेसेंट, वो आसन्न संलग्न नहीं है, सटे हुए कोण नहीं है, यह कोण और यह कोण एडजेसेंट नहीं है, इसलिए ये straight line connecting to any vertices that are not adjacent. अब इसको इससे जोड़ दिए, ये एक diagonal है। यदि नाम दे दे हम इसका, वो बिंदु पर कट रही हैं, ये बी डी जो है एक diagonal है, एक diagonal है, विकर्ण। और यदि केवल इतना ही हो यह समकोण त्रिभुज है तो यदि टू वर्टिसेस को मिलाता है, यहाँ इसका नाम है केवल कर्ण, और विशेष प्रकार का कर्ण है, बहुभुज में है, यह त्रिभुज में है कर्ण। अब ये तो पता चला कि diagonal है, कोणों को दोनों मिला रहा है, इससे तो स्पष्ट अर्थ निकल जा रहा है कि दो कोणों को मिलाने वाली सीधी रेखा है, आमने सामने के कोणों को मिलाने वाली सीधी रेखा है, ये क्रॉस एंगल को मिलाने वाली सीधी रेखा है। लेकिन हिंदी में तो ये पता ही नहीं चल रहा है कि विकर्ण कर्ण क्या है। कर्ण बताने को कहा जाए तो यही नहीं कहिएगा कि वो कर्ण है। इस कर्ण को हम, इस कर्ण की अंग्रेजी देते हैं, ये एक इंग्लिश वर्ड है, इसको देखते हैं क्या है मतलब इसका। ये जो हाइप है, hypotenuse, उच्चारण इसका हाइपो नहीं करते हैं, हाइपो नहीं, hypotenuse या हिपटेन्यूज। अब ये क्या है, ये अंडर है, जहां हाइपो कहते हैं, हाइपो माने अंडर नीचे, हाइपर माने ऊपर, हाइपर सेंसिटिविटी, हाइपरटेंशन, लेकिन हाइपोटेंशन भी है। हाइपो माने अंडर नीचे। टेन क्या है, टेन माने फैलाना, टू स्ट्रेच, फैलना। वो टेन, टेन से जो टेन माने दस होता है वो नहीं, टेन से ही टेंट बना है। टेंट का मतलब क्या है, तंबू जो ताना जाए। टेन जहां लगा, टेंटेटिव, विस्तार करने योग्य, फैलाने योग्य। अंडर इसका अर्थ हो गया कि अंडर, इसका अर्थ हुआ to stretch, stretching under, stretching under. ये जो कोण है, ये कोण हुआ यहाँ समकोण, स्ट्रेचिंग अंडर के यहाँ से नीचे तक ये तान दीजिए, फैला दीजिए, टेन्यूज है यह, hypotenuse है यह, यहाँ से नीचे तक।
इन जो, ये जो दो कोण बन रहे हैं, इनको बनाने वाली जो भुजा है, ये कर्ण है। ये कर्ण है, हाइपो अंडर की ओर गई हुई, यहाँ से नीचे की ओर गई हुई जो भुजा है वो कर्ण है। अब कर्णधार कहते हैं किस चीज को? कर्णधार एक हैंडल भी है, नाव चलाते हैं, वो जो इस पार से उस पार ले जाने के लिए पतवार है वो भी कर्णधार है, कर्ण है वो। किसे पतवार लगाते हैं इसे? कर्ण के जैसा, तब पानी को आगे बढ़ाते हैं। वो कर्ण है, ये कर्ण है और उसी के नाम पर वी लगा के विशेष प्रकार का वो कर्ण है, विकर्ण है वो। वो diagonal है, दो गोनिया दो कोणों को मिलाता है वो किसी बहुभुज में और किसी समकोण त्रिभुज में मिलाए तो उसको कर्ण कहते हैं। कर्ण का यही सीधे अर्थ है कि एक सीधी रेखा तिरछी जो दो कोणों को मिलाती है, और वो कर्णधार वाला जो कर्ण है वो भी एक पतवार है, सीधी रेखा है जो तिरछे ही जाती है, ऐसे लंबवत लगा के नहीं चला सकते हैं उसको। कर्ण का रूप ही उसको देता है नाविक। ये कर्ण है यहाँ। अब डायमीटर कहते हैं, डाया माने क्रॉस का है, एक बना दिए हम यदि यह तो डायमीटर का है एक क्रॉस, यदि केंद्र है इसका यह, तो इससे होते एक क्रॉस इस पार से उस पार तक ये डाया, डाया एक क्रॉस मापन है यह। या यहाँ से ले आइए तो एक क्रॉस डायमीटर, डाया मीटर माने मापना। तो इस शब्दों का अर्थ है, डाया का मतलब याद रखेगा। अब एक शब्द आता है भिन्न, गणित का शब्द है भिन्न। अब यदि इसे हम भिन्न लिख के छोड़ दें तो बहुत अर्थ इसका नहीं निकलता है, लेकिन अंग्रेजी इसका लिखें हम fraction तो कुछ अर्थ निकलता है। फ्रैक्चर, fraction, फ्रैक्चर्ड, फ्रैक्चर्ड माने तोड़ दिया गया। अब भिन्न का, का ऐसे अर्थ निकालेंगे हम, वो संस्कृत में एक भिद धातु है, भिद माने तोड़ना।
भेदना, भिद भेदना, उद्भेदन करना, भेदन क्षमता, भेद डालना, तोड़ देना। दो आदमी में भेद डाल देना क्या हुआ, दोनों की दोस्ती तोड़ दिए हम। तो भीद है, भीद में जब हम एक प्रत्यय लगाते हैं यह, तो भूतकालिक क्रमण कृदंत बनता है और भीद प्लस अक्त भिन्न शब्द बना। भिन्न भिन्न का मतलब हुआ टूटा हुआ। क्यों इसको तोड़ा हुआ कहते हैं कि कोई एक चीज है, इसको हमने इसको कई भागों में तोड़ दिया, ये तोड़ ही ना रहे हैं, काट रहे हैं, इसको भिन्न कर दिए हम। भिन्न माने तोड़ दिए, भेद दिए, काट दिए, ब्रो ब्रोकन। भिन्न का अर्थ हुआ सीधे सीधी ब्रोकन, भिन्न माने तोड़ना। उद्भिज, उद्भिद, जीव विज्ञान का शब्द है उद्भिद। भेद कर ऊपर निकलना। बीज जब जमीन में छींटते हैं हम तो जमीन को तोड़ करके समय पर बाहर निकलता है उद्भिद, भेदन है वो। तो भिन्न बना है भेद से, भेद माने तोड़ना। छिन्न भिन्न हम हिंदी में कहते हैं, छिन्न भिन्न। तो छिन्न क्या है, इसी आधार पर वो बना है। छिन्न क्या है, वो भी छिद है। छिद अर्थ छिन्न, छेद करना, तोड़ना, काटना, पियर्स, कट टू कट, छिन्न भिन्न। एक छिन्न भिन्न शब्द है हिंदी में। शिवमंगल सिंह सुमन की कविता है, उस कविता का अंतिम जो पद है उसमें है कि नीड़ न दो चाहे टहनी का, नीड़ न दो चाहे टहनी का, आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, पर पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। इस तरह की कुछ कविता है, अंतिम पद है शिवमंगल सिंह सुमन कविता, उसमें भिन्न और छिन्न पर बात याद आई। नीड़ न दो चाहे टहनी का, आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो। छिन्न और भिन्न ये दोनों द्वंद्व समास हो जाएंगे, लिख देंगे हम तो। छिन्न और भिन्न ऐसे लिखा गया है। छिन्न भिन्न माने टुकड़े टुकड़े कर डालो, ब्रोकन।
तो छिन्न भिन्न, अब वहाँ हमारे जैसे आदमी कविता पढ़ाएगा उसको छिन्न भिन्न, तो वहाँ गणित की बात आ गई है, बिना बताते आगे नहीं बढ़ते हम। हमको कविता पढ़ाना हो तो छिन्न भिन्न आने पर भिन्न की बात जरूर बताएंगे। भाषा में गणित, गणित में भाषा, भाषा में साइंस। अच्छा, कक्षा वन दो में पर्यावरण अध्ययन, कहाँ भाषा गणित से ही पर्यावरण अध्ययन की पढ़ाई कर देते हैं। भाषा में जो शब्द पर्यावरण के आते हैं, गणित में पर्यावरण आ जाता है, पर्यावरण में गणित आ जाएगा। इंक्लूसिव एजुकेशन, विषयों का समावेश एक दूसरे में। भाषा में तो इतनी समृद्धि है कि भाषा के हर चैप्टर से हर विषय पढ़ाए जा सकते हैं। कविता, कहानी, उसमें साइंस के शब्द आएंगे, मैथमेटिक्स के आएंगे। खोजने की बात है, शब्दों का चयन करें कि कहाँ से यहाँ गणित दिया जा सकता है, गणित में भाषा कहाँ है। अन्य विषयों में तो भाषा ही, लैंग्वेज ही आधार है किसी चीज़ का। तो भिन्न क्यों कहते हैं इसको कि इसको कई भाग में बांट दिए। इसको कितने भाग में बांट दिए हम? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, आठ भाग में बांट दिए हैं, बटे आठ। ये ये ही ये हर है। हर का मतलब ले लेना, आहरण, हरण। हमने आठ भाग में बांटा इसको, काटा इसको, भिन्न किया इसको, भेदन कर दिया, तोड़ दिया। अब इसका दो हिस्सा यदि ले लेते हैं, दो अंश, इतना हम किसी काम के लिए ले लेते हैं, दो, ये ऊपर लिख देंगे दो, ये अंश है। इसको अंश कहते हैं इसलिए क्योंकि जब किसी पूर्ण वस्तु को काटा, तोड़ा, हमने भिन्न किया, भिन्न मैंने तोड़ना सीधे सीधे fraction किया उसका, तो fraction है यह, कितना भागों में तोड़ा हमने और उसमें से कितने अंश को ले लिया, तो हमने दो हिस्से को लिया है तो दो बटा आठ हो गया। यह इस भाग, इस छायांकित भाग को भिन्न के रूप में लिखने के लिए कहें तो दो बटा आठ है। एक दो भाग कर दिए हैं। इस तरह से भिन्न की एक तरह से सत्शब्द की व्याख्या है। और अंश लिए हैं इसको इसलिए है, और हर है इसलिए कि इसका मैंने हरण किया, आहरण किया, काटा इसको, तोड़ा इसको। इसको कहे तो न्यूमरेटर कहते हैं, न्यूमरेटर है यह, आ यह डिनोमिनेटर है।
डी का मतलब यहाँ हो गया कंप्लीटली नॉमिनेट, पूर्णतः एक पूर्ण चीज को जब हमने कई भागों में नॉमिनेट किया है, one two three four five six seven eight, वो डिनोमिनेटर है। डी माने डिमिनिश भी कर सकते हैं, उसको घटाया भी, काट दिया, कम कम हिस्सों में बांट दिया। इसलिए तो इसको कहते हैं कि दो बटे आठ, दो बटा आठ नहीं, बटा नहीं बटे, दो बटे आठ, एक बटे आठ, बटे, कई भागों में बटे हैं तो बहुवचन हो गया, इसलिए बटे। तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, न्यूमरेटर मतलब जो उसमें से हिस्सा हमने ले लिया, न्यूमरेट किया, गिन लिया, one two three. The dividend of a fraction, अंश क्या है, न्यूमरेटर क्या है, वो डिविडेंड है उसका, जो हिस्सा हमने ले लिया। भिन्न एक डिवीजन ही तो है, भाग कई भागों में बांट दिया, एक भाग ले लिया उसका। तो भिन्न क्या है कि किसी एक समूह का अथवा क्षेत्र का अथवा वस्तु का हिस्सा है। भिन्न किसी समूह का भी हिस्सा हो सकता है। दस लोगों में से चार लोग, एक भिन्न कर दिए हम, समूह का हिस्सा है वो। क्षेत्र का भी हिस्सा हो सकता है, जैसे मैंने एक क्षेत्र दिया, इसका भी हिस्सा कर सकते हैं, वो भिन्न हो जाएगा। तो किसी एक पूरी वस्तु का, क्षेत्र का, समूह का हिस्सा है, वस्तु का हिस्सा भिन्न है। गणित में परिभाषा देते रहेंगे इसकी। डिनोमिनेटर क्या है कि द डिविजर, डिविजर है यह, ये क्या है, विभाजक है यह, हर, the divisor of a fraction, और डिविडेंड है, वो अंश है, वो हर है। डी मतलब कंप्लीटली। तो पाँच बटे आठ है तो उसको हम कहेंगे पाँच बटे आठ, फाइव एट्थ। पाँच बटा आठ को कहना हो तो पाँच बटे आठ, पाँच अठांश भी कह सकते हैं, फाइव एट्थ भी कह सकते हैं। फाइव एट्थ, पाँच बटा आठ को लिखना हो तो हम फाइव और हाइफन एक देंगे, इसके बाद लिखेंगे एट, एट्थ, फाइव एट्थ, पाँच बटा आठ। अब फाइव अपान आठ भी कहते हैं, अपान माने ऊपर। सम भिन्न प्रॉपर भिन्न होता है, सम भिन्न माने अंश कम हो हर ज़्यादा हो। विषम भिन्न है अंश ज़्यादा हो और हर कम हो, उसी विषम भिन्न को हम मिश्र भिन्न में बदल देते हैं। तुल्य भिन्न एक शब्द है हिंदी का, तुल्य माने समान, समतुल्य, तुल्य, तुल्य इक्विवेलेंट, ये इक्वी है, इसमें वैलेंट जोड़ दिए हैं। इक्वी, इक्वी जो है, इक्वी क्या है? इक्वल, इक्वल माने समान। ये इक्वी इक्वल जहां भी लगा हो उपसर्ग है एक तरह का। वैलेंट जो है, वैलेंट माने वर्थ, मूल्य, वैलेंसी, समान मूल्य का जो हो वो समतुल्य भिन्न है, तुल्य भिन्न है। तो वैलेंट का अर्थ हुआ कि बी वर्थ, मूल्य, इक्वल इन वैल्यू। इक्विवेलेंट का अर्थ हुआ इक्वी माने इक्वल, किस किस चीज में इक्वल हो सकता है? Equal in value, measure, force, effect और सिग्निफिकेंस। तुल्य भिन्न लगा दिए तो एक तरह से वैल्यू और मेजर में इक्वल है। तो इक्विवेलेंट का अर्थ ये हुआ, समतुल्य का अर्थ हुआ, fraction लगाया कि यदि ऐसे ऐसे समतुल्य का अर्थ बता रहे हैं कि equal in value, measure, force, effect और सिग्निफिकेंस इट्स अन्य चीज़ों में भी समतुल्यता। तुल्य भिन्न का मतलब वैल्यू में भिन्न हो, जैसे एक बटा दो यहाँ लिखे, एक भिन्न है यह, आ इसका इक्वल भिन्न हम देना चाहें तो तीन बटा छः दे दीजिए, दोनों इक्विवेलेंट है, मान दोनों का बराबर होगा, वैल्यू दोनों का बराबर है। इसको भी यदि हम छिन्न कर दें, भिन्न कर दें, तीन कॉमन फैक्टर है इसका, तो तीन दूनी छः, ये भी एक बटा दो आ गया। इसमें अंश में भी समान अंक से और इसमें भी उसी अंक से गुणा करने पर तुल्य भिन्न आते हैं। तुल्य का मतलब बराबर आना चाहिए।
एक शब्द और देते हैं, मिली सेंटी डेसी की बात किए हैं तो Decimal है। नाम जानते हैं बच्चे, लेकिन इसका अर्थ नहीं लगा पाते हैं कि क्या होता है। Decimal, दशमलव, क्या मतलब है इस शब्द का? डेसी का मतलब मैंने कहा दसवां, डेसी माने वन बाई टेन, दसवां, संस्कृत में लिखे तो दसम है वो, संस्कृत में दसम है, हिंदी में दसवां उसको कह सकते हैं। यही है डेसी दसम, अंग्रेजी में डेसी, हिंदी में दस, दसम। अब इसमें मल है तो इसमें लव है, Decimal दसवां हिस्सा है वो Decimal. वन बाई टेन का सेंस देता है, वन बाई हंड्रेड का देगा, वन बाई थाउजेंड का देगा, मतलब दस का गुणक ही रहेगा आगे। बदलना हो यदि तो दस के गुणक में बदल के हम दशमलव भिन्न बना देते हैं। तो, तो डेसी तो समझ, अब दशमलव देखते हैं। आखिर हिंदी में दशम तो समझ गए वन बाई टेन दसवां हिस्सा, लव क्या है, क्यों इसका नाम इधर लव दिया गया है? लव संस्कृत में इसकी व्याख्या करें तो एक लू धातु है, इसमें अप प्रत्यय लग गया है तो यह बन गया लव। अब देखना पड़ेगा कि लू का अर्थ क्या है। लू का अर्थ होता है सीधे सीधी कटना, to to cut, to divide, काट देना, विभाजित कर देना, टुकड़े टुकड़े कर देना, लव का मतलब होता है, क्योंकि उसमें लू है, लू माने काटना। लूचा कौन है? लोचन, लोचन माने आंख, आंखों से जो काटता है वो लूचा है, लू काटना। इस तरह के अर्थ नहीं पढ़ाते हैं गणित में हम लोग। दशमलव चैप्टर आया, बताए, आगे बढ़ गए शब्दों की व्याख्या। एक बार कभी चर्चा करते समय इसकी चर्चा करेंगे तो दशमलव क्या है दिमाग में रहेगा ये बात। दशमलव, दशम हिस्सा, दसम हिस्सा, लव माने हिस्सा, सीधे सीधे अंश है लव, लव माने अंश, लॉजिकल मीनिंग। सीधे कह दें, यदि इसको हम तोड़े व्याख्या न करें, अंदर में न जाएं, तो लव माने हिस्सा कर दीजिए, अंश, अंश माने भी हिस्सा। अब तो दशमलव का क्या अर्थ हुआ?
दशमलव का अर्थ हुआ दसवां हिस्सा, दसम हिस्सा, दसम भाग सीधे सीधी कह दीजिए, यही ना है। इधर से यदि हम आते हैं तो सौ, दस, वन, या लगातार भी लिखे तो वन के बाद सीधे वन बाई टेन आ जाएगा, वन बाई हंड्रेड आ जाएगा। ज्यों दसवां हिस्सा शुरू हुआ, यहाँ से इधर दशमलव शुरू हुआ। ये क्या मतलब हुआ? ये विभाजित कर रहा है, इधर इकाई दहाई सैकड़ा इधर के स्थान पूर्ण है, पूर्ण, और इधर हिस्सा शुरू हुआ। यदि इधर हम दो लिख दिए, दशमलव इसको कहते हैं, पाँच दशमलव दो, इधर से देखिए दशमलव दो का क्या अर्थ हुआ? दो का दसवां हिस्सा, दो शाब्दिक अर्थ लिखते हैं इसका, दो का दशमलव मतलब कि दसवां हिस्सा, दसम माने दसवां। यदि इस दशमलव को भिन्न में हम कन्वर्ट करें पॉइंट टू को, तो दसवां हिस्सा, दो बटा दस इसका शाब्दिक अर्थ हुआ। अब दशमलव भिन्न के चैप्टर में कैसे कैसे पढ़ाते हैं देखते रहेंगे, लेकिन शाब्दिक अर्थ कर रहे हैं कि दशमलव दो कहें तो दो बटा दस हम लिख देंगे हिंदी से अर्थ लगा के, गणित में जो भी होता हो। और अंग्रेजी भी बता रही है Decimal है वो, दसवां हिस्सा लिखिए, और ये विभाजन के लिए ही है, इसका नाम हमने दे दिया दशमलव, चूंकि आगे वाला अर्थ स्पष्ट होता रहे। अब यदि यहाँ एक अंक और बढ़ा दें तो यहाँ इसके लिए दस और फिर इसके लिए दस, तो दशमलव दो चार का क्या अर्थ हुआ कि दो बटा इतना बटा सौ, दो अंक हो गया है। अब सीधे सीधे हम लोग डिडक्टिव मेथड ला के बता देते हैं कि दो ये है तो दशमलव के बदला में ऊपर लिख दीजिए, दशमलव के बदला में एक दे दीजिए, जितना इधर है उतना जीरो दे दिए। क्यों दे दिए ये बताना मेरा मकसद है। दशमलव, आइए लव पर एक शब्द याद आता है, लवण। ये क्या है? लवण माने नमक हो तो गया नमक, लेकिन मूल में इसका कारण क्या है? लवण क्यों नाम दिया गया है उसको? लवण का मतलब तो होता है काटने वाला सीधे सीधे, लेकिन नाम दिया गया लवण।
लवण भी कुछ चीज को काटता है, वो भी डाइजेशन में भोजन के अंश को काटता है, पचाने का काम करता है। नमक नहीं रहेगा किस चीज में, अच्छा नमक अचार में डाल देते हैं, क्यों? परिरक्षण का काम करता है, काट देता है किस चीज को, उसमें पनपने वाले बैक्टीरिया को मारता है वो। लू माने काटना, इसमें भी लू है, लू में अलग प्रत्यय लगा के लवण बना, लू माने भी काटना। लवण का सीधा सीधी हम व्याख्या करें तो लुनाति जाड्यम इति, लुनात माने काटता है, जाड्यम जड़ता को जो तोड़ता है, जड़ता को तोड़ता मतलब भोजन किए तो, तो जड़ रूप में ठोस रूप में पड़ा रहेगा। लवण जो है वो उसमें काटने का पचाने का काम करता है। मवेशियों को देखें आप, जीभ पर नमक रख के रगड़ दिया जाता है, क्या करता है नमक? कहीं ठोस गरिष्ठ अपच, गरिष्ठ जो भोजन बैठा है उसको जाके वो तोड़ देगा, लवण इसलिए उसको कहते हैं। और लवण माने नमक होता है। अब क्यों किसी ने कहा नमक को लवण? जो शुरू में शब्द दिए गए हैं उनका कुछ अर्थ है, माने मीनिंग अर्थ हम लोग याद करते हैं। लवण माने नमक, क्या मतलब हुआ लवण का? ये ईश्वर इंगित करना मेरा उद्देश्य है शब्दों की व्याख्या के अंतर्गत। यदि किसी चीज का ये नाम दिया गया है तो उसका मतलब क्या है? लुनाति जाड्यम इति, जड़ता को जो काटता है। अब एसोसिएट इसको कर दिए हम, जड़ता का मतलब, जड़ का मतलब क्या हुआ? बैठ गया तो बैठ गया। मवेशी के पेट में जो भोजन गया उसको पचा देता है वो, पाचक का काम करता है। पाचक माने पचाने वाला, पकाने वाला। बहुत बहुत शब्दों का संदर्भ के रूप में संदर्भगत अर्थ उसका हम लोग निकालते हैं। सारणी है, टेबल है। सारणी क्या है? सारणी सरणी एक बना दिया गया है राह, सर माने भी चलना सरकना, एक सरणी है, उसी में हमको बहना है, चलना है, लिखना है। टेबल, टैबलेट भी बना है शब्द टेबल पर, मैंने टैबलेट क्या है? टेबल जैसा, टेबल माने चौरस रहेगा वो टैबलेट है। कोई भी टैबलेट देखिएगा तो कुछ ना कुछ टेबल एक सतह है उसकी तल। कैप्सूल को टैबलेट नहीं कहते हैं, कैप जैसा है, खोल देते हैं टोपी जैसा निकल जाता है। तो उस सारणी है, टेबल है, आंकड़ा है, डाटा है, data collection facts for future use, उसका हम एनालिसिस करते हैं। पिक्टोग्राफ है, पिक्टो माने चित्र, ग्राफ माने लेखन, चित्रालेख है पिक्टोग्राफ, पिक्ट पिक्चर जो कहते हैं। अच्छा, एक चीज़ और है बताना चाहते हैं कि बीजगणित नाम क्यों दिया गया है। जैसे ज्यामिति की मैंने व्याख्या की, अगला एक है अंकगणित, क्षेत्रमिति, ज्यामिति, रेखागणित, उसके संदर्भ में एक आ जाता है बीजगणित। इसका बीजगणित क्यों नाम दे दिया गया है? अब कोई बच्चा पूछे, विद्यार्थी नौवीं दसवीं का ही, कि बीजगणित का क्या मतलब है, अलजबरा का क्या अर्थ है। अलजबरा अरबी का वो शब्द है, अल उसमें एक उपसर्ग है, जैसे अल्केमी है, अल्बानिया, अल अल लगता है अरबी के शब्दों में। बीजगणित हिंदी में बात कर रहे हैं, बीजगणित क्या मतलब है इसका, अन्य गणितों से कैसे भिन्न है बीजगणित? बीज माने सीधे सीधे क्या होता है, अक्षर ले लीजिए, सिंबल, वर्ण। ये अन्य गणितों से इसलिए भिन्न है कि इसमें अक्षरों का प्रयोग होता है, जैसे टू एक्स, टू क, थ्री वाई, ये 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 इन अक्षरों के कारण ये बीजगणित हुआ। बीज माने सीधे सीधे अक्षर, बीज माने कारण होता है उत्पत्ति का। एक्स वाई जेड क ख ग या कोई भी सिंबल हो, ग्रीक सिंबल हो, तो बीज गणित में हम वो प्रयोग करते हैं किस चीज़ का, अक्षरों का, इसलिए बीज गणित नाम है इसका, बीज माने अक्षर। अब बीजगणित क्यों कहते हैं उसको, क्योंकि उसमें अक्षरों का प्रयोग होता है, चर अक्षर का प्रयोग होता है।
इसका मान बदलता है, जो बीज है उसका मान बदलता है, इसलिए वो चर है। चर माने चलने वाला, वेरिएबल है वो। टू एक्स में एक्स का मान कुछ भी हो सकता है, लेकिन टू जो है वो अचर है, उसका मान क्या बदला, टू है, है कांस्टेंट है, वो गुणांक है, वो उसका अंक है, लेकिन ये बीज है, इसलिए बीजगणित। बीजगणित का कोई सवाल हो तो उसमें कुछ अज्ञात राशियां रहती हैं, एक्स वाई। अब एक आता है आगे बीजीय व्यंजक, हिंदी में तो व्यंजक कहते हैं, व्यंजक। अंज माने होता है स्पष्ट करना, साफ करना। अंजन, आंखों को साफ स्पष्ट दिखाने के लिए वो अंजन है, अंज से ही बना है। व्यक्त करना भी होता है, अभिव्यक्त करना। अब व्यंजक वो है जो किसी चीज को व्यक्त करता है। अंज, इसमें हमने उपसर्ग लगाया वी, तो व्यंज हो गया। व्यंजक माने व्यंज करने वाला, व्यक्त करने वाला, स्पष्ट करने वाला, साफ करने वाला, किस चीज का बोधक है वो। अब इसके, इसके इंग्लिश देखें तो है ये है एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन है, एक्सप्रेशन में अभिव्यक्ति होती है। व्यंजक माने भी अभिव्यक्ति। हिंदी संस्कृत के नाम के कारण वो कठिन लग रहा है व्यंजक। व्यंजक क्या है? वो एक एक्सप्रेशन है, अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है, बीजीय व्यंजक। अब व्यंजक को हम बीजीय, चूंकि इतना सुने हैं हम और किस चीज में व्यंजक नहीं सुने हैं, बीजीय व्यंजक, इसलिए तो लगता है कि वो नाम ही है बीजीय व्यंजक। यदि व्यंजक को अलग रखें हम तो क्या है कि ये फाइनाइट कॉम्बिनेशन ऑफ सिंबल्स, ये कॉम्बिनेशन ऑफ सिंबल है व्यंजक। सिंबल माने संकेत। मैथमेटिक्स में व्यंजक की केवल बात करें, बीजीय हटा दीजिए तो नंबर, मैथ ऑपरेटर नंबर, कोई नंबर हो, इसके बाद कोई मैथ ऑपरेटर हो, ऑपरेटर माने ऑपरेशन संक्रियाएँ जो होती हैं, जोड़ घटाव गुणा भाग। ऑपरेटर माने सीधे सीधे जोड़ घटाव गुणा भाग यहाँ गणित में, क्योंकि वो संक्रियाएँ, मूल संक्रियाएँ जो ऑपरेशंस हैं, जोड़ घटाव गुणे भाग से ही ऑपरेशन होता है इसमें। तो नंबर होना चाहिए, मैथ ऑपरेटर कोई हो या फिर नंबर हो, तो एक व्यंजक बनता है। ये finite combination of symbols, combination हो गया नंबर, मैथ ऑपरेटर और नंबर का। नंबर जैसे मैंने ले लिया सेवन प्लस मैथ ऑपरेटर मैंने ले लिया प्लस, यहाँ घटाव भी ले सकते हैं, गुणा भी ले सकते हैं, भाग भी ले सकते हैं, यही मैथ ऑपरेटर है। तो एक नंबर दे दिए, एक मैथ ऑपरेटर दे दिए यहाँ कोई भी एक, और एक फिर नंबर दे दिए फोर। इस तरह के जो हम काम करते हैं यह एक अर्थमेटिक एक्सप्रेशन है, बीजीय नहीं, चूंकि अक्षर तो नहीं दिए हम इसमें। सेवन प्लस चार जो गणित हम बनाते हैं ग्यारह लिख देते हैं, ये भी एक एक्सप्रेशन है, ये भी एक व्यंजक है, लेकिन अर्थमेटिक व्यंजक है यह। इसमें अक्षर नहीं है कोई एक्स वाई जेड क ख ग घ, तो ये बीजीय नहीं है। तो एक अर्थमेटिक हुआ, ये अर्थमेटिक एक्सप्रेशन है। अब नंबर, नंबर तो हम ऐसे भी दे सकते हैं, एक मैथ ऑपरेटर दे दिए, आप फिर नंबर दे दिए, ये भी एक एक्सप्रेशन है। यह फ्रैक्शनल एक्सप्रेशन है, भिन्न व्यंजक है, भिन्नात्मक व्यंजक कहिए इसको। अब चूंकि नहीं सुनते हैं, चैप्टर नहीं है ऐसा, इसलिए हम व्यंजक का अर्थ लगा ही लेते हैं, बीजीय व्यंजक। व्यंजक का अर्थ बता रहे हैं। व्यंजक एक एक्सप्रेशन है, वो कॉम्बिनेशन ऑफ सिंबल्स है बस। नंबर एक दे दीजिए, जोड़ घटाव गुणा भाग मैथ ऑपरेटर दे दीजिए और एक फिर नंबर दे दीजिए, तो एक व्यंजक हो गया। आप केवल ये इतना ही लिख देते, ये एक व्यंजक नहीं है। अब आते हैं अल्जेब्रिक, अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन देखते हैं। अब आ गई है बात व्यंजक बीजीय, उसमें अक्षर होंगे। जिससे नंबर के जगह पर हम दे दिए थ्री एक्स स्क्वायर, आ गया बीज, बीज आ गया, वर्ण इसमें आ गया एक लेटर, प्लस मैथ ऑपरेटर तो रहेगा ही, फिर एक नंबर दे दिए फाइव, या अक्षर भी दे सकते हैं। यह एक अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है। तो अलजेब्रा बीज गणित का एक पहचान बताए हम कि बीज माने अक्षर, कोई लेटर हो इसमें।
ये बीजी व्यंजक है। एक भिन्न वाला दिखाया मैंने, फ्रैक्शनल एक्सप्रेशन है। एक सेवन प्लस फोर वाला दिखाया वो अर्थमेटिक एक्सप्रेशन है। एक्सप्रेशन ये है। तो गणित के जो शब्द हैं प्रारंभ किए हैं छोटे छोटे शब्दों से। आगे की ऊँची कक्षाओं में भी देखेंगे कि जो गणित के शब्द हिंदी में दिए गए हैं, समय बहुत कम मिलता है, तो विभिन्न विषयों के शब्दों को देखा जा सकता है। विज्ञान में हिंदी के शब्द प्रयुक्त हुए हैं, बहुत सारे शब्दावलियाँ हैं विज्ञान की जिनको भाषा से तोड़ने की ज़रूरत है। हिंदी माध्यम के हैं तो हिंदी का अर्थ लगाइए, इंग्लिश माध्यम का है तो उसका भी अर्थ है, उसका भी प्रीफिक्स, इनफिक्स, सफिक्स है, रूट है। मीनिंग याद करते हुए अलग चीज़ है। तो इंग्लिश में भी तो साथ साथ दिखाई रहे हैं कि diagonal है क्या, पेंटागोन है क्या, कि अलजबरा है क्या, पिक्टोग्राफ है क्या, कि कॉम्बिनेशन है क्या। तो इस तरह से Hindi, English, Sanskrit, Latin, Greek, French जितने भी वर्ड हैं सबकी ये कथा है, कैसे बने हैं। तो जहाँ जो शब्द आवे, ऐसा नहीं करें कि लगातार याद करते रहें हम। अध्ययन के दौरान ही जो शब्द आए तो उसका हम एक व्याख्या जाने प्रसंग बस। तो समृद्धि आती है भाषा में भी और विषयों में भी। भाषा के माध्यम से ही तो हम ग्रहण करते हैं कोई चीज़, अभिव्यक्त करते हैं कोई चीज़, बोलकर, लिखकर। तो ग्रहण करना हो तो और अभिव्यक्त करना हो तो कोई भी चीज़, तो भाषा बहुत ज़रूरी है। इसलिए शब्दों की व्याख्या। धन्यवाद।